हद हो गई यार, हमारे प्रधानमंत्री जी को धमकी दी जा रही है मारने की। आपके आंदोलन के अंदर अगर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में यह कहा जाता है पहले पंजाब में बच गया हम इनको मार देंगे, तो क्या ये पगड़ी क्या चुप रहेगी? आंदोलन के बीच में घुस करके जो khalistan के नारे लगाए, देश को तोड़ने के नारे लगाए, वो कभी बर्दाश्त नहीं होंगे। क्या इतिहास के पन्नों को, खूनी पन्नों को आप खोलना चाहते हैं? अगर आपके आंदोलन के अंदर, आप आंदोलन करिए, अगर आपके आंदोलन के अंदर अगर हिंदुस्तान के वो पॉपुलर प्रधानमंत्री आपको अच्छे नहीं लगते तो ना सही, पर पर दुनिया उनको सलूट करती है। अमेरिका उनके लिए लाल कारपेट बिछाता है, ऑस्ट्रेलिया का प्राइम मिनिस्टर उनके चरण छूता है। ठीक, आपको नहीं अच्छा लगता आप गाली दीजिए, जो कहना कहिए, पर आपके आंदोलन के अंदर अगर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में यह कहा जाता है पहले पंजाब में बच गया हम इनको मार देंगे, तो क्या ये पगड़ी क्या चुप रहेगी? मैं सवाल पूछना चाहता हूं, मेरे से पूछो मैं कौन हूं। मैं सरदार बाद में हूं, मैं कहता हूं मेरा धर्म भारत मां, मेरी जात वंदे मातरम, हमारे गुरुओं का देश है। हद हो गई यार, हमारे प्रधानमंत्री जी को धमकी दी जा रही है मारने की। इंदिरा गांधी को मार दिया गया, सरदार बेअंत सिंह को मार दिया गया, चीफ मिनिस्टर को, कई इन्होंने मार दिए। मैं मैं किसानों की बात नहीं कर रहा, पर आंदोलन के बीच में घुस करके जो khalistan के नारे लगाए, देश को तोड़ने के नारे लगाए, वो कभी बर्दाश्त नहीं होंगे। हिंदुस्तान एक है, एक रहेगा, और किसानों की बातचीत अभी भी इनको करनी चाहिए। दिल्ली में इजाजत दी गई, 26 जनवरी का दिन था, दुनिया के लोग, एम्बेसडर, दुनिया देख रही थी, दुश्मन देश पाकिस्तान देख रहा था, तो आंदोलन हाथ में रहा। मैं सवाल पूछना चाहता हूं, हाथ से निकल गया? अगर अब हाथ से निकला, अभी आप वीडियो निकालिए, किस किस ने कहा कि हम हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को मार देंगे? किस किस ने कहा? क्या उसकी जांच करेगी किसान आंदोलन के लीडर? आप किसान आंदोलन करिए, पर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आपसे लड़ाई हो सकती है, आपसे दुश्मनी हो सकती है, आप उसको बुरा कह सकते हो, पर हम जिस नरेंद्र मोदी ने 370 धारा हटाई, जिस नरेंद्र मोदी ने राम जन्मभूमि का निर्माण किया, जिस नरेंद्र मोदी ने विश्व गुरु की तरफ इस भारत को, पंजाब अकेले भारत को आगे पहुंचाने की कोशिश की, अगर उसकी तरफ कोई आंच आ गई तो उस दिन हम जिंदा नहीं रहेंगे, हमारी जिंदगी का आखिरी दिन होगा।